हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं स्पेलिंग्स। हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं वोकेब थ्रू स्पेलिंग्स। जैसा आप जानते हैं, हर लेक्चर में हम 25 वर्ड्स को स्पेल करते हैं, उनकी पार्ट्स ऑफ स्पीच बताते हैं और उनका, आ, उनको डिस्कस करते हैं। तो चलिए friends, without wasting any time let's start. आज हम बात करेंगे डी से बनने वाले बाकी 25 वर्ड्स। तो सबसे पहला वर्ड है डायबिटीज़। डायबिटीज़, डायबिटीज़ की बात करें तो वर्ड होगा डेफिनेटली नाउन होगा, जिसका मतलब होता है मधुमेह। मधुमेह। देखिए, कुछ लोगों की आपकी डिमांड थी कि मैं केवल सही Spelling लिखूं, अदरवाइज़ तो मैं यहाँ दो तीन वेरिएंट आपको दे रहा था और मुझे लग रहा था उससे एग्जाम वाली फीलिंग कहीं ना कहीं आपके अंदर आए। और आज का लेक्चर मैं सिंगल Spelling लिख के बना रहा हूँ और आपको लगता है कि पुराना मेथड अच्छा था या ये मेथड अच्छा था, कमेंट करके बता दीजिएगा, उसी को हम फॉलो कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं। दो डायबिटीज़ की Spelling आपको पता हो गई और इसके बाद बात करें इसी से बनने वाला दूसरा वर्ड होता है डायबिटिक, यानी किसी पेशेंट को अगर डायबिटीज़ हो जाती है तो उसको हम कहते हैं डायबिटिक। क्या Spelling है, फटाफट से एक लवली सा कमेंट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड है हमारा डिस्कॉर्टियस। देखिए, कॉर्टियस से बनने वाला वर्ड है डिस्कॉर्टियस, और डिस्कॉर्टियस होता है अनसिविल जिसको कहते हैं, जिसको आप असभ्य कह देते हैं, देहाती कह देते हैं, रूड कह देते हैं। तो वर्ड है डिस्कॉर्टियस। देखिए, डिस याद रखिए, कोर्ट याद रखिए, C O U R T court, और कोर्ट से बनने वाला वर्ड था courteous, E O U S, discourteous. और वर्ड देखिए ओ यू एस है तो डेफिनेटली क्या होगा, एडजेक्टिव होगा, जिसका मतलब होता है इम्पोलाइट, रूड, इम्पोलाइट, रूड, और हिंदी में आप कहिए असभ्य। क्लियर, डिस्कॉर्टियस। ध्यान ये रखना है आपको, इसमें लास्ट में ई ओ यू एस है, यहीं पे जो गलती मिलेगी आपको वो ई में मिलेगी। क्लियर, इसको आई ओ यू एस लिख दे, ए ओ यू एस लिख दे, तो डिस्कॉर्टियस, ये ध्यान आपको रखना है। आगे बढ़ते हैं, डिस्टिलरी। डिस्टिलरी क्या होती है, जहाँ से आपकी जो स्पिरिट है, एक ऐसी इंडस्ट्री जहाँ से स्पिरिट तैयार होती है और वो वाइन वगैरह बनाने के लिए यूज़ होती है, तो उसको कहते हैं डिस्टिलरी। तो डिस्टिलरी की बात करें तो D I S T I L, distil आप याद रखिए, डिस्टिल, और इसी में डबल एल ई आर वाई, गलती यहाँ पे ई आर वाई और ए आर वाई में आपको मिलेगी। और एक बात, दूसरी बात, एरर यहाँ पर एल में भी आपको मिल सकती है, D I S T I L, तो एल सिग्नल नहीं है, डबल है, और ई आर वाई यहाँ पर है डिस्टिलरी, यानी, अ, वर्ड होगा डेफिनेटली नाउन होगा, a place where spirit is manufactured. Manufactured की Spelling देख लीजिएगा, सही लिखी है या नहीं लिखी। आगे बात कर लेते हैं, इसका जो हिंदी मीनिंग होता है वो होता है आसवनी। क्लियर? क्या? आसवनी। बात कर लें डिसीव, एक एग्जाम था शायद, मुझे ध्यान आ रहा है, यूपी टीईटी का एग्जाम था, कभी मैंने दिया था, और उसमें क्या एक, एक Spelling आई थी डिसीव, बड़ी छोटी सी Spelling, लेकिन बात वही है जब एग्जाम में वो लिखी होती है तो हम वहीं पर क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज्ड हो जाते हैं, डिसीव। और देखिए सी ई आई यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, deceive, D E C E I V E, deceive, receive, conceive, सारी मिलती जुलती सी Spelling है, तो ध्यान बिल्कुल देना है आपको, ई आई है कि आई ई है। धोखा देने के सेंस में हम डिसीव को यूज़ करते हैं, और क्या हो जाती है, वर्ब हो जाती है। आप चीट कह सकते हैं, और एक दूसरा वर्ड दे दूं, स्पूफ भी हम इसके लिए यूज़ करते हैं, धोखा देने के लिए स्पूफ। बढ़ जाए इंडिपेंडेंस, और डिपेंडेंस बन जाता है आपका D E P E N D, depend, और ई एन सी ई या ए एन सी ई, डिपेंडेंस में ध्यान रखिएगा। तो डिपेंडेंस में क्या है, ई एन सी ई है, डिपेंड के बाद ई एन सी ई, और अगर बात करें अटेंड के बाद तो इसमें है ए एन सी ई। अटेंड में मैंने बताया था आपको डांस याद रखिए, अटेंडेंस रजिस्टर ले लिया, अटेंडेंस हो गई आपकी और आप डांस करने लगे, क्लियर। तो अटेंडेंस हो गया, और डिपेंडेंस में आपका हो जाएगा ई एन सी ई, डिपेंडेंस। और डिपेंडेंस की बात करें, वर्ड नाउन होगा जिसका मतलब होता है निर्भरता, यानी आप किसी पे क्या हो गए, डिपेंड हो गए, तो वहाँ आप निर्भरता यूज़ करते हैं, आप ट्रस्ट कह सकते हैं। और इसके बाद रिलायंस एक वर्ड है, R E L I A N C E, reliance. Reliance भी इसी सेंस में यूज़ होता है, ट्रस्ट भी इसी के सिनोनिम के रूप में यूज़ होता है। क्लियर? तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े, एक वर्ड आता है आपके पास डिलीवरेंस। डिलीवरेंस क्या होता है आपका, पाप मुक्ति कहते हैं। इसके लिए इमेंसिपेशन भी आप यूज करते हैं।
D E L I V E R, deliver. Clear? Deliver में याद रखिए आप ए एन सी ई, डिलीवरेंस। और डिलीवरेंस क्या हो जाएगा, देखिए वर्ड की नेचर हम बात करें ए एन सी ई है तो डेफिनेटली क्या होगा, ये नाउन होगा। इसका मतलब पाप मुक्ति। और दूसरा वर्ड आप याद रख लीजिए इमांसिपेशन, यानी आप कहिए पाप मुक्ति, emancipation, P A T I O N. Clear? आगे बढ़ते हैं, डिमरेज एक वर्ड आता है, D E M U R, demur से बनने वाला वर्ड है, D E M U double R हो जाता है और ए जी ई, डिमरेज। डिमरेज क्या होता है, वर्ड नाउन है जिसका मतलब होता है विलंब शुल्क, यानी डिले पेमेंट आप कह दीजिए इसको, डिले पेमेंट है तो विलंब शुल्क के लिए आप क्या डिमरेज को यूज करते हैं, डिले कह दीजिए या पेमेंट फॉर डिले कह दीजिए। क्लियर? आगे बात करें, डिक्लेयर से एक वर्ड बनता है आपके पास डिक्लेरेशन, जिसको आप कहते हैं घोषणा, या प्रोक्लेमेशन जिसको आप कहते हैं मुनादी या घोषणा। तो डिक्लेयर आप याद रखिए D E C L A R E, declare, और डिक्लेयर से बन गया D E C L A R A T I O N, R A और ई में आपको डेफिनेटली यहाँ कोई गलती एग्जाम में मिलेगी, डिक्लेरेशन। और बात करें नाउन, और जिसका मतलब होता है घोषणा। जल्दी से दूसरा वर्ड मैंने आपको बताया, क्या बताया, प्रोक्लेमेशन, उसकी Spelling आप फटाफट लिख दीजिए, इसके बाद मैं दूसरा वर्ड आपको डिस्कस कर लेता हूं। आगे वर्ड है एक डिलायंस, सॉरी डिलायंस नहीं डालियंस बोलते हैं प्रोनाउंसिएशन उसका, D A double L I A N C E, dalliance. Clear? D A double L I, डाली, और ए एन सी इसमें आप याद रखिए डालियंस। डालियंस क्या होता है, एक कैजुअल रोमांटिक रिलेशनशिप जो होता है, और रोमांटिक के साथ साथ it may be sexual relationship, इसको आप कहते हैं। हिंदी में एक वर्ड अक्सर यूज होता है, न्यूज़पेपर बहुत यूज करते हैं, रंगरेली।
क्लियर कि वहाँ रंगरेलियाँ मनाते हुए युवक युवती पकड़े गए, तो उस वर्ड के लिए, रंगरेली के लिए आप क्या यूज़ करते हैं, डालियंस यूज़ करते हैं। और देखिए वर्ड क्या हो जाएगा, डेफिनेटली ए एन सी ई है, A N C E, A N C E, तो क्या हो जाएगा आपका नाउन जो है ये वर्ड हो जाएगा। इसके लिए आप फ्रॉलिक भी यूज़ करते हैं, फ्रॉलिक, फन एंड फ्रॉलिक अक्सर ये पेयर के रूप में यूज़ किया जाता है, फन एंड फ्रॉलिक। तो फ्रॉलिक जो है वो डालियंस के सेंस में यूज़ करते हैं। और प्रोक्लेमेशन Spelling लिख दी होगी आपने, कमेंट कर दिया होगा। देखिए क्लेम याद रखिए, क्लेम से आप वर्ड आया है। देखिए जो भी वर्ड है अगर आप उसकी रूट को एक बार पकड़ लेंगे तो आपको उससे वर्ड को याद करना आसान हो जाता है। तो क्लेम आप यूज रख दिए, C L A I M claim, clear. और क्लेम में आप प्रो जोड़िए आगे, प्रीफिक्स लगाइए और ए टी आई ओ एन ये बाद में लगाइए, क्लियर। लेकिन कई बार जब प्रीफिक्स और सफिक्स आप लगाते हैं तो वर्ड में कोई चेंज आ जाता है। तो जो क्लेम है जब ये प्रोक्लेम बन जाता है तो क्या हो जाता है, ये जो आई आपको दिख रहा है ये यहाँ से आपका ड्रॉप हो जाता है। अब आपका वर्ड क्या बन गया, proclamation, P R O pro, C L A M A T I O N. और 100% एग्जाम में अगर आता है वर्ड तो गलती आपको यही वो करके देगा। जैसे इसी से मिलता जुलता एक वर्ड और मुझे याद आ रहा है, एक्सप्लेन। क्या explain, E X P L A I N. और इसमें जब एक्सप्लेनेशन हो जाता है तो N A T I O N हो जाता है, लेकिन ये जो आई है बीच का ये क्या हो जाता है, ड्रॉप हो जाता है। तो explanation E X P L A N A T I O N और proclamation P R O C L A M A T I O N, proclamation. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास डी कॉन्सिक्रेट। कॉन्सिक्रेट किसी चीज़ को पवित्र बनाने के सेंस में हम यूज़ करते हैं, और डी कॉन्सिक्रेट हो जाता है किसी चीज़ को सेक्रेड से आपने क्या बना दिया, सेक्युलर बना दिया, यानी जो पवित्र थी उसको आपने क्या कर दिया, अपवित्र कर दिया या अप्रतिष्ठित कर दिया। D E D C O N S E C R A T E, deconsecrate. Easily आपको वर्ड लर्न हो जाएगा। यहाँ से तोड़िए, D C O N S E C R A T E, deconsecrate. Deconsecrate आपका हो गया। वर्ड की नेचर की बात करें तो आपका हो गया वर्ब, और इसको आपने हिंदी में कहा अप्रतिष्ठित करना, made, made some, to make something sacred to secular. Clear, किसी चीज को सेक्रेड से आपने सेक्युलर बना दिया। तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं।
चलिए आगे बढ़ जाते हैं। एक वर्ड आता है आपके पास डिलीटेरियस। डिलीटेरियस एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, जिसका मतलब होता है हार्मफुल या आप कह सकते हैं हानिकारक। डिलीटेरियस, डी ई एल I और आई आई इसमें नहीं है, डी ई एल ई। गलती एग्जाम में क्या होगी, देखिए कई बार क्या होता है, डेफिनेटली वर्ड क्या लिख दिया डी ई एल I, लेकिन सही वर्ड की बात करें D E L E T E R I O U S, ये वाली Spelling आपकी सही हो जाएगी। क्लियर? तो डिलीटेरियस एडजेक्टिव की तरह आपको यूज करना है, एडजेक्टिव की तरह यूज होता है, जिसका मतलब होता है हार्मफुल या आप कह देते हैं हानिकारक। क्लियर? ये वाली Spelling आपकी रॉन्ग, ये वाली Spelling आपकी सही। आगे बढ़ जाते हैं, डिमीनर एक वर्ड है, मीन से बनने वाला वर्ड है demeanour, M E A N, mean इसकी रूट है डिमीनर में, इसमें लगाइए डी मी ना और आगे लगा दीजिए आप ओ आर। डेफिनेटली गलती आपको ओ आर में मिलेगी या इस मीन में आपको मिलेगी एग्जाम में। तो D E M E A N O R demeanour, तो ओ यू आर नहीं है, ओ आर है। तो डिमीनर क्या होता है, आ, जो आपका आचरण होता है या आप कह देते हैं जिसको कंडक्ट, तो कंडक्ट आपका जो आचरण है वो डिमीनर होता है। क्लियर? और डिमीनर की बात हो रही है तो आगे बढ़ते हैं हम डेस्टिट्यूट, बड़ा प्यारा सा वर्ड है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है डेस्टिट्यूट, और D E S T I desti, T U T E tute, destitute. इसके लिए एक वर्ड आपको मिलता है पॉपर। अब देखिए ये Spelling टेस्ट आपके लिए है, ए आर है कि ई आर है, मैं आगे इसका मीनिंग लिख देता हूं तब तक। दरिद्र, P A U P A R और P A U P E R. और एक वर्ड और है दरिद्र के लिए आप यूज करते हैं indigent, indigent, I N D I G A N T और I N D I G E N T, indigent. आप सोचिए दोनों में, ये पॉपर और ये इंडिजेंट की ये Spelling सही है कि नहीं है, ये वाली सही है या ये वाली सही है, तब तक मैं दूसरा वर्ड आपको लिख देता हूँ। वर्ड है आपके हमारे पास डेट्रीमेंटल। डेट्रीमेंटल भी हम हानिकारक के, नॉक्सिक के या डेलिटीरियस के सेंस में हम यूज करते हैं। डेलिटीरियस का एक सिनोनिम आपको मिल जाता है डेट्रीमेंटल।
तो क्या हो जाएगा, D E T R I detri, और आप मेंटल याद रखिए, मेंटल में D E T R I, और डेफिनेटली वहाँ जो गलती मिलेगी आपको क्या, यहाँ जो आई दिख रहा है ये आई को ई बना के वहाँ दे देंगे, तो ये हो जाएगा आपका डिट्रीमेंटल, हानिकारक आप इसको कहिए, हार्मफुल हो गया आपका, डेलिटीरियस हो गया। और एक वर्ड और है friends, noxious, N O X I O U S, noxious भी हम इसी सेंस में यूज करते हैं। क्लियर। और नॉक्सियस की बात, नॉक्सियस के बाद आगे बढ़ते हैं हम dexterity, D E X T E R I T Y, देखिए सही है क्या spelling, D E X T E R, dexter आप याद रखिएगा, डेक्स्टर में I T Y जोड़ दीजिएगा तो डेक्स्टरिटी आपके लिए यहाँ प्यारा सा वर्ड हो जाएगा, जिसको आप कहते हैं क्या, अड्रोइटनेस, या आप कहते हैं दक्षता। अच्छा, इससे एक वन, एक वर्ड बन जाता है एम्बीडेक्स्ट्रिटी, और एम्बीडेक्स्ट्रस एक वर्ड होता है, यानी एक ऐसा व्यक्ति who can use both hands to write, जो दोनों हाथों से लिख सकता है, उसको हम कहते हैं एम्बीडेक्स्ट्रस। प्यारी सी Spelling फटाफट कमेंट करके मुझे अभी बता दीजिएगा एम्बीडेक्स्ट्रस क्या Spelling है। और बात कर रहे थे हम, क्या कर रहे थे, पॉपर की, तो पॉपर में आपके लिए आता है ई आर, आप यहाँ से ई आर इसको नोट कर लीजिएगा ए आर की जगह। और इंडिजेंट में बात करें I N D I इंडी और जी ई एन टी और जी ए एन टी, तो ई वाली Spelling यहाँ पर सही है। क्लियर। तो चलिए नोट करते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास डायाफेनस। डायाफेनस एडजेक्टिव की तरह यूज होता है जब आप कहते हैं बिल्कुल पारदर्शक, किसी ने बिल्कुल पारदर्शी कपड़े पहने हुए हैं तो वहाँ डायाफेनस आप वर्ड यूज कर सकते हैं। क्लियर। तो D I A P H A N E O U S, D I A P H A N E O U S, diaphanous. और देखिए यहाँ ए और ये, यहाँ ध्यान ये रखिएगा P H A N E O U S, तो यहाँ पर इस ए का आप विशेष ध्यान रखिए। तो डायाफेनस की बात करें, वर्ड हो जाएगा आपके पास एडजेक्टिव, और जिसको आप कह सकते हैं ट्रांसपेरेंट, यानी आप कहिए पारदर्शक। क्लियर। और लिम्पिड भी एक वर्ड इसके लिए आता है, limpid, L I M P I D, limpid, शायद ना सुना हो आपने इस वर्ड को कभी, लिम्पिड। आगे बढ़ते हैं हम डिलीटेंटी। क्या? डिलीटेंटी, बहुत सारी इसमें जो एरर है बहुत सारी आपको मिलेंगी। D I L E T E N T double E, dilettante. देखिए सबसे पहली एरर तो मैंने यही आपको लिख दी, डी डिलीटेंटी, और D I L I T E T E N T double E और D I L E डिली T A N double T E, और यहाँ बेसिकली क्या D I L I D I L E, और यहाँ जो डबल टी है डबल ई है, इसमें आपको एरर बहुत सारी मिल जाएंगी। क्लियर? तो D I L E T A N T E, D I L E T A N T E, एक ये Spelling मैंने लिख दी आपको। क्लियर? तो डिलिटेंटी, डिलिटेंटी का मतलब होता है जिसको आप कहते हैं शौकीन, और इसके लिए एक वर्ड आप यूज करते हैं amateur, A M A T E U R और टी ए यू आर. यहाँ आपको जो है एरर मिल जाएगी अमेचर में। अमेचर क्या होता है? जो शौकीन, जो प्रोफेशनली किसी काम को नहीं करता, किस तरीके से करता है, शौकीन आप कहते हैं, शौकिया तौर पे करता है, या डैबलर भी आप इसके लिए यूज़ करते हैं। और एक नॉविस भी आपके, आपका हो सकता है नॉविस, हालांकि नॉविस नौसिखिया के रूप में आप यूज़ करते हैं, टायरो आप यूज़ करते हैं तो थोड़ी सी शेड उसकी नॉविस की या टायरो की डिफरेंट हो जाती है। डेबलर या अमेचर आप यहाँ पर याद कर दीजिए। और डी I L E सही Spelling में लिख दूँ, D I L E double T A N T E, ये वाली Spelling आपकी सही हो जाएगी। कंफ्यूज देख लीजिएगा कोई सही लिखी है इसमें या चारों ही गलत लिख दी। आगे बढ़ जाएं, डिस्क्रिपेंसी। क्लियर? डिस्क्री P A N C Y और P E N C Y, कौन सी Spelling यहां पर हो जाएगी सही? D I S C R I और सी आर ई, डिस्क्रिपेंसी। ठीक है, यहां आई और यहां ई, दोनों पे ध्यान दीजिए कौन सी होगी। डिस्क्रिपेंसी का मतलब हो जाता है कहीं जिसको आप डिफरेंस कहते हैं, D I double F E R E N C E, difference, या कई बार आप इसको मतभेद भी कह देते हैं। डिस्क्रिपेंसी को मतभेद आपने कह दिया, भिन्नता आपने कह दी, या अंतर आपने कह दिया। Discrepancy, D I S C R E P A N C Y. Clear? D I S C R E P A N C Y, ये बिल्कुल सही वाली Spelling आप नोट कर लीजिएगा। क्लियर? डिस्क्रिपेंसी। आगे बढ़ते हैं, डिसहेवल्ड। जब आपके बाल या कपड़े जो हैं बिखरे हुए होते हैं तब आप इस वर्ड को यूज करते हैं डिसहेवल को। D I S H E V E L E D और डबल एल ई डी, डिसहेवल्ड। यहीं पर जो है गलती वो करके दे देगा, H E V E double L E D और एल ई डी। और देखिए H E V E L, H A V E L, यही इस शेड में आपको अंतर में दिख जाएगा। और इसके लिए एक दूसरा वर्ड और है आपके पास, अनकेम्प्ट, K E M P T, unkempt. और डिसहेवल्ड आपका एडजेक्टिव की तरह यूज होगा, जिसका मतलब हो जाएगा बिखरे हुए या उलझे हुए बाल, बिखरे हुए कपड़े, इस तरह से आप डिसहेवल्ड को यूज़ करते हैं। और एक वर्ड और मुझे याद आ रहा है, scruffy, scruffy, S C R U double F Y, scruffy. Scruffy भी हम इस सेंस में यूज़ करते हैं। चलिए मैं यहाँ लिख दूँ S C R U double F Y, scruffy. Clear? देखिए स्क्रफी, डिसहेवल्ड या अनकेम्प्ट तीनों सिनोनिम के रूप में हम यूज़ करते हैं। और आगे बढ़े, नेक्स्ट वर्ड हमारे पास disseminate, D I double S E और D I double S I, तो D E double S E M I N A T E, disseminate, किसी चीज़ के प्रसार करने को या फैलाने को आप डिसिमिनेट कहते हैं। प्रसार करना या प्रचार करना या किसी चीज़ को सब स्प्रेड कर देना, डिस्पर्स कर देना, उस सेंस में हम इसको यूज़ करते हैं। तो चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ जाते हैं। जब आपकी थीसिस होती है तब आप एक लॉन्ग पीस ऑफ राइटिंग आपका होता है जिसको आप कहते हैं डिसर्टेशन। क्या Spelling है, फटाफट से लिख दीजिएगा डिसर्टेशन। आई है कि नहीं है यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, D I double S E R T A T I O N और D E double S E R T A T I O N, dissertation. तो डिसर्टेशन क्या हो जाता है आपका noun, a long piece of writing आप इसको कह देते हैं डेजर्टेशन। हालांकि मैंने सही Spelling लिखी है, बता दूं मैं आपको। आगे बात करें dissimilation, D I double S I M U L A T I N, dissimulation. तो डिसिम्युलेशन और डिसिम्युलेट, डिसिम्युलेट की बात करें वर्ब हो जाएगी और डिसिम्युलेशन आपका हो जाएगा नाउन, जिसका मतलब होता है डिसिम्युलेशन आप किसके लिए यूज करते हैं, बहाने के लिए आप यूज करते हैं। डिसिम्युलेट बहाना बनाना, डिसिम्युलेशन आपका हो गया बहाना, डिसिम्युलेशन। और F E I G N feign भी आप एक वर्ड यूज करते हैं जो होता बहाने के लिए, या हालांकि ये नाउन के रूप में यूज किया जाता है, फेन। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, डिसोल्यूशन वर्ड आया है डिसॉल्व से, कोई चीज डिसॉल्व हो जाती है जिसको आप कहते हैं सेपरेशन, यानी विघटन आप कह देते हैं या टर्मिनेशन कह देते हैं। तो विघटन आप कह दीजिए या टर्मिनेशन आप कह दीजिए, टर्मिनेशन भी इसी सेंस में हम यूज करते हैं डिसोल्यूशन के। नाउन की तरह वर्ड यूज होता है, ध्यान ये रखना है D I double S O, ये डबल एस ओ और डी आई यहां पर आपको ध्यान रखना है, L U T I O N. आगे हमने बात की थी एक वर्ड की डिस्टिलरी की, तो उसमें एक Spelling है आपकी डिस्टिल और D I S T I double L. तो डिस्टिल की दोनों Spelling है, ध्यान आपको क्या रखना है, जो आपका ब्रिटिश Spelling है वो है डबल एल और जो अमेरिकन है वो है आपकी टी आई एल। तो डिस्टिल में आप यूज कीजिए इस वाली Spelling को, D I S T I double L, distil को। क्लियर, यानी डिस्टिल शुद्ध करने के सेंस में या शराब खींचने के लिए हम इस वर्ड को यूज करते हैं। क्लियर, अभी हमने पीछे डिस्कस किया था। आगे बढ़ बढ़ जाए हम, एक वर्ड है हमारे पास drudgery, drudgery, D R U D G E R Y. देखिए ध्यान दीजिए, E R Y, D R U D G E R Y, A R Y यहाँ पर नहीं है। ड्रूजरी की बात करें, ड्रूजरी नाउन की तरह यूज होता है और जिसको आप कहते हैं हार्ड वर्क, आपका परिश्रम के लिए आप ड्रूजरी को यूज करते हैं, परिश्रम या टॉयल आप एक वर्ड यूज करते हैं। कॉमन वर्ड है आपके पास toil, T O I L, toil. और एक वर्ड है आपके पास डायाफ्राम। डायाफ्राम आपकी बॉडी में होता है, डायाफ्राम के मूवमेंट से आपके जो लंग्स हैं वो काम करते हैं, डायाफ्राम। चलिए लिख देता हूँ D I A dia P H R A G M. ये आपके लिए टेस्ट है, बता दीजिए Spelling सही है कि इसमें और कुछ गलती आपको नज़र आ रही है। डायाफ्राम, ठीक, डी आई ए डाया और P H R A G M. Clear, test आपका ओवर। Spelling <coughs> जो है बिल्कुल सही लिखी है। तो लेक्चर कैसा लगा, इस मेथड को फॉलो करें या प्रीवियस मेथड को फॉलो करें, फटाफट से एक कमेंट करके बता दीजिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और हाँ, अभी तक Million Minds English app download नहीं किया है तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आपको डाउनलोड कीजिएगा। जो Million Minds English आपका टेलीग्राम चैनल है उस पर मैंने आपको एक अभी दो दिन पहले लिंक शेयर किया था, एक नोटिफिकेशन डीएसएसबी में वैकेंसी आई हुई है टीजीटी की, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए, तो उसको आप ज़रूर फिल कीजिएगा और तैयारी करते रहिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। And now thanks for watching this video.